हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम एक बाजार की धमाकेदार कंपनी को कवर करने वाले हैं जिसका share जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है, लेकिन उस कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन बहुत अच्छी है, ठीक है। और भी बहुत सारी कुछ ऐसी है, बहुत सारी ऐसी क्वालिटी आप लोगों को मिलेगी जो मार्केट में नंबर वन पे रहते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कि आप किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना है और आप सोच रहे हो कि मुझे इस कंपनी में ये ये क्वालिटी होना चाहिए, ठीक है, तो ये सब क्वालिटी आपको इस कंपनी में ज़रूर मिलेगी। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया वीडियो होने वाला है। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले हम बाज़ार को देख लेते हैं। तो बाज़ार अठारह हज़ार तीन सौ छत्तीस पर ट्रेड करा है। प्रीवियस क्लोज था अठारह हज़ार तीन सौ तीस के आसपास। ओपन होता है अठारह हज़ार तीन सौ बासठ, हाई लगाता है अठारह हज़ार तीन सौ अठहत्तर और लो लगाता है अठारह हज़ार दो सौ बयासी का। एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें देखने को मिला। मार्केट ने दोस्तों क्या किया, गिरावट स्लो हुआ थोड़ा सा, देन उसके बाद एक रिकवरी। यहाँ से कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ के मार्केट ओपन हुए, मार्केट को सपोर्ट मिला और एक अच्छा खासा रिकवरी कर रहा है। अब देखते हैं आगे क्या आता है मार्केट के रिलेटेड अपडेट, जैसा भी आएगा फटाफट से आपको कवर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले आज का परफॉर्मेंस देख लेते हैं उस stock का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, stock जो है आज भी एक परसेंट की गिरावट के साथ क्रिएट मतलब ट्रेड कर रहा है चार हज़ार साठ पर। प्रीवियस क्लोज था चार हज़ार अंठानवे रुपये पैंतीस पैसे, गैप डाउन ओपनिंग लिया चार हज़ार बयासी, हाई लगाया चार हज़ार एक सौ नौ रुपये और लो लगाया चार हज़ार छियालीस रुपये। इसके साथ ही अगर आप मार्केट कैप देखेंगे तो दो लाख तिरसठ हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। देख लीजिए कितना बड़ा मार्केट कैप लेके बैठी है कंपनी, ठीक है। उसके साथ बावन वीक का हाई, बावन वीक का लो देखिए। पाँच दिन का चार्ट अगर आप देखेंगे तो देखिए ढाई परसेंट stock गिर चुका है, ठीक है। एक महीने में stock में दोस्तों अगर आप देखेंगे तो ये जो तेज़ी थी ये बहुत अच्छी थी, आप देख सकते हैं लगभग चार परसेंट की, लेकिन उसके बाद ये जो गिरावट है ये काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिल रही है, लगभग छः परसेंट की गिरावट हो चुकी है, ठीक है। कब? इकतीस अक्टूबर से अभी तक, लास्ट छः महीने की मैं बात करता हूँ, छः महीने में एक अच्छी खासी तेज़ी दिख रही है। एक साल की अगर मैं बात करता हूँ, एक साल में भी गिरावट है क्योंकि stock का बावन वीक का हाई देखिए, ठीक है। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर मैं इस कंपनी का दिखाता हूँ तो ये कंपनी मार्केट में दो हज़ार सत्रह में आई है, ठीक है। और आप देख सकते हैं कितने परसेंट ये ऊपर चढ़ चुकी है। तो काफ़ी बढ़िया कंपनी है दोस्तों ये एक लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। तो आप ज़रूर दोस्तों इसको फोकस में रख सकते हो। अब चलिए इस कंपनी का हम फंडामेंटल कंडीशन देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये कंपनी आपको दोस्तों दो लाख बासठ हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ की देखने को मिलेगी। बस थोड़ा सा पीई अर्निंग रेशियो काफ़ी महंगा है। बाकी रिटर्न ऑन एम्प्लॉय देखिए पंद्रह दशमलव आठ परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी ग्यारह दशमलव पाँच परसेंट, फेस वैल्यू दस रुपये का है। उसके साथ ही आप अगर देखेंगे डीएमए टेस्टिंग तो देखिए पचास दिन का मूविंग एवरेज लगा है, दो सौ दिन का मूविंग एवरेज लगा है। तो stock जो है 50 दिन के मूविंग एवरेज को भी ब्रेकडाउन देखे, 200 दिन के भी मूविंग एवरेज को ब्रेकडाउन देके नीचे आया हुआ है। मतलब stock जब तक 4400 का लेवल ब्रेक नहीं करेगा, ठीक है, कंफर्टेबल जोन में नहीं जाएगा। साथ में देखिए कंपनी डेट फ्री है, बहुत अच्छी बात है। कंपनी को एक्सपेक्टेशन था मेरा क्यू टू का नंबर आएगा, अच्छा अच्छा आया। लास्ट पाँच साल का सी ए जी आर का ग्रोथ देखिए बहुत शानदार है। कंपनी का जो मीडियन सेल्स ग्रोथ है लास्ट दस साल का वो भी बहुत शानदार है। उसके साथ ही क्वार्टरली बेसिस का परफॉर्मेंस देखिए कि कंपनी का जो सेल्स है सितंबर क्यू में, ठीक है, दस हज़ार छः सौ अड़तीस करोड़ को हुआ, अभी तक का सबसे ज़्यादा, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो है दोस्तों वो प्रेशर में आया महंगाई के चलते, ठीक है। उसके साथ आप, आप अगर नेट प्रॉफिट को देखेंगे तो net profit Q on Q basis पे भी बढ़ा, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी बहुत अच्छी तरीके से इंक्रीज हुआ। मतलब कंपनी प्रॉफिटेबल है, डेट फ्री मतलब कर्जा मुक्त है, ये हमारे लिए बहुत बढ़िया बात है। सालाना तौर का अगर आप परफॉर्मेंस देखेंगे तो आप देख सकते हैं 2014 में कंपनी ने पूरे साल भर में चार हज़ार छः सौ छियासी का सेल्स किया था। आज वही सेल्स दोस्तों लगभग इकतीस हज़ार करोड़ पे पहुंच चुका है, ठीक है। नेट प्रॉफिट भी अगर आप देखेंगे तो पूरे साल भर में एक सौ इकसठ करोड़ का था, जो आप दोस्तों लगभग पंद्रह सौ करोड़ पे पहुंच चुका है। मतलब काफ़ी बढ़िया बात हमें देखने को मिल रही है। सेल्स ग्रोथ की अगर मैं बात करता हूं तो उनचालीस परसेंट की तेज़ी से बढ़ रही है। प्रॉफिट ग्रोथ की अगर मैं बात करता हूं तो अड़सठ परसेंट की तेज़ी से बढ़ रहा है। अब आप देख सकते हो यहाँ तक आपने फंडामेंटल कंडीशन देखी, बहुत स्ट्रांग, मतलब बहुत स्ट्रांग, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है। आप जो जो क्वालिटी इस कंपनी में ढूंढोगे लॉन्ग टर्म के लिए वो आपको सब मिलेगी, सब मतलब सब मिलेगी, ठीक है। मतलब बहुत बढ़िया टेंशन फ्री कंपनी है। उसके साथ ही शेयर होल्डिंग का पैटर्न देखिए, ये देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको प्रमोटर्स के पास देखिए एक अच्छा खासा स्टेक है, ठीक है। बाकी फॉरेन इन्वेस्टर स्टेक बढ़ाया है सितंबर क्यू में, ठीक है। उसके साथ ही डोमेस्टिक इन्वेस्टर उन्होंने भी अपना स्टेक बढ़ाया है, गवर्नमेंट उसने भी अपना स्टेक बढ़ाया है। मतलब सब ने खरीदारी की है। क्यों? क्योंकि बहुत अच्छी कंपनी हमें देखने को मिलती है बाजार में, और ये जिस इंडस्ट्री में काम कर रही है ना उस इंडस्ट्री की ये लीडर है। तो लीडर का नाम क्या है दोस्तों? एवेन्यू सुपरमार्ट लिमिटेड, जिसे हम डी मार्ट के नाम से जानते हैं। आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको नीचे बताता हूँ कंपनी का कंडीशन, ये देखिए एवेन्यू सुपरमार्ट रिटेल कैटेगरी में काम करती है, सबसे बड़ा मार्केट कैप लेके सबसे ऊपर बैठी हुई है, आसपास भी नहीं है दूसरी कोई कंपनी और ना कोई आने वाली है, ठीक है। तो बहुत बढ़िया कंपनी हमें ये देखने को मिलती है और आगे और अच्छी तरीके से ग्रो कर रही है। डेली हर क्यू में करीबन दोस्तों इसके जो स्टोर की जो संख्या है वो बढ़ते जा रही है बहुत अच्छी तरीके से। कंपनी अपने बिजनेस को बहुत शानदार तरीके से आगे बढ़ाते जा रही है और प्रॉफिट भी बहुत शानदार तरीके से निकाल रही है। अब इसका हम टेक्निकल पॉइंट कवर कर लेते हैं, बाकी चीज़ तो हमने देख ली, टेक्निकल पॉइंट में क्या सपोर्ट क्या रिजेक्शन मिल रहा है वो देख लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों डी मार्ट का चार्ट पैटर्न ओपन किया है और डी मार्ट ने दोस्तों क्या करके रखा है, देखिए इस लेवल से बहुत शानदार रिकवरी दी थी इसने, ठीक है, मई जून जून, ठीक है, मई जून में। उसके साथ ही वो पहुंच गया था पैंतालीस सौ रुपये के लेवल पे, मतलब अपने एक इंपॉर्टेंट लेवल पे पहुंच गया था। सस्टेन भी किया वो इसी लेवल पे, ठीक है, मतलब ये रेंज में अगस्त, सितंबर और अक्टूबर। लेकिन दोस्तों नवंबर शुरुआत में कुछ ऐसा देखने को मिला जिसके कारण उसमें प्रेशर आ गया। प्रेशर आया तो जो उसका इंपॉर्टेंट लेवल था 4250 का, वो उसने क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया। ब्रेक करने के साथ ही दोस्तों अब जो 4000 का लेवल है वो सपोर्ट बनाने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो आप लोगों के लिए सपोर्ट लेवल हो रहा है 4000 का, जो ये वाला है, ध्यान से देखिए, ठीक है, ये वाला, तो आपको इसको नोट करना चाहिए। एक रिजेक्शन पॉइंट ये है, इसको नोट करना चाहिए। एक 4500 का रिजेक्शन पॉइंट है, इसको नोट करना चाहिए। उसके साथ ही आप इधर भी देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो 4000 का लेवल है कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके साथ ही पाँच हज़ार, ओ सॉरी, चार हज़ार पाँच सौ का जो लेवल है वो कितना इंपॉर्टेंट है आपको यहाँ पर देखने को पता चल रहा होगा। तो 4500 का लेवल एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट, बयालीस सौ पचास का एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट और 4000 का, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल। तो ये काफ़ी बढ़िया दोस्तों हमें अपडेट देखने को मिल रहा है, ठीक है, टेक्निकल के हिसाब से और फंडामेंटल के हिसाब से। तो ज़रूर दोस्तों आप क्या करिए, डी मार्ट को अपनी फोकस में रखिए, क्योंकि जिस प्रकार से दोस्तों चार्ट पैटर्न मेंटेन है कंपनी का, ठीक है, वो बहुत बढ़िया हमें देखने को मिलता है। देखिए इस कंपनी को अभी तक निफ्टी 50 में जगह नहीं मिली, बस एक यही थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है। खैर निफ्टी 50 में ऐड होने के भी कुछ क्राइटेरिया रहते हैं, लेकिन ये अभी शायद कुछ क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर पा रही है, ठीक है। आगे अगर कंपनी का जो कंडीशन है और अच्छा बेहतर होगा, जो पीई अर्निंग रेशो है, ठीक है, जैसे ईपीएस बढ़ेगा ना वैसे पीई अर्निंग रेशो घटेगा, तो हमारे लिए बहुत बढ़िया बात रहेगी, ठीक है। जब ईपीएस बढ़ेगा तो जो प्राइस टू अर्निंग रेशो रहेगा वो बहुत अच्छा हो जाएगा, तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात रहेगी। तो ज़रूर डी मार्ट को क्या करिए, अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए, अपनी वॉच लिस्ट में, अपनी पोर्टफोलियो, अपनी फोकस लिस्ट में जगह दीजिए। इसके रिलेटेड आगे जैसा भी अपडेट आएगा हम ज़रूर आपको कवर करेंगे। तो फटाफट से आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो थैंक यू दोस्तों।